देखिए एक डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है? If sine inverse x square minus y square upon x square plus y square equal to log a then d y by d x. अब ये क्वेश्चन दिखने में कॉम्प्लिकेटेड है और जिस फॉर्म में दिया अगर उस फॉर्म में करेंगे तो डेफिनेटली कॉम्प्लिकेटेड है। अब इसको सिंपल कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको समझाता हूं और बहुत ही इजीली तरीके से आप समझ सकते हैं। आप इसको लिखें, साइन इनवर्स को वहां ले जाएं तो x square minus y square upon x square plus y square equal to sine log a. अब देखो एक्चुअल में क्या है, ये पूरा कांस्टेंट है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, और अगर इसमें आप कंपोनेंटो डिविडेंडो लगा लें तो ये simply two x square upon minus का टू वाई स्क्वायर होगा। दिस इक्वल टू, आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं ये, पर इसकी जरूरत है नहीं बिकॉज यहां पर कांस्टेंट टर्म है, तो ये वाली स्टेप जो मैं लिख रहा हूं ये मत लिखिएगा क्योंकि आपका टाइम बचता है। और कंपोनेंटो डिविडेंडो क्या होता है, a upon b equal to c upon d, therefore a plus b upon a minus b equal to c plus d upon c minus d. तो अगर मैं इसमें देखूं तो ये टू से टू भी कैंसिल हो गया। अब आप x square upon y square equal to लिख सकते हो minus of sine log a minus plus one. ये लिखने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी, केवल समझाने के लिए लिख रहा हूं। अब इसका डिफरेंशिएशन काफी सिंपल हो जाएगा। तो जैसे ही इसका डिफरेंशिएशन करेंगे क्या होगा, y square into two x minus x square into two y d y by d x upon y power four but this equal to zero. तो क्रॉस मल्टीप्लाई से ये भी जीरो हो गया, और अगर आप देखें तो d y by d x solve करने पर आपको मिलेगा y अपॉन एक्स, क्योंकि ये एक y से एक y कैंसिल हो जाएगा, टू से टू, एक x से x, तो y अपॉन एक्स देखिए कहां पर है, this is the right answer. यानी आपने इस क्वेश्चन को अगर डायरेक्टली किया होता या फिर यहां पर डिवीजन फॉर्मूला लगा, लगा के करते तो थोड़ा सा टाइम बढ़ जाता, बट आपने उसको और भी अच्छे से सॉल्व कर लिया।